बूर्णिंग स्टुडेंट्स, प्रिविस क्लास में आपको चाप्टर टू, नेवर बेर प्रॉमिसेस का पार्ट वन पार्ट टू में ने पढ़ाया था, आज में आपको पार्ट टी पढ़ाने जा रही हूं, पीछले स्टोरी में हमने पढ़ा था, कि सोहम और वाभव दोन के लिए गया, लेकिन वाभव को वहां नहीं पाया, सोहम डिट नॉट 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 लगा और सोहम डर्ने लगा, और जब वो वेट कर था, तो उसे लगा कि अब उसने बेकार ही वेट किया, वोचही बेकार, क err वेट के लुट नॉट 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 नंॉट नॉट प्रया बोचुनी ए और वो वापस होने का सोचन की लगा, बत अलॉट बस वेट इच्डि को अंब वहां से आल्री जा चूकी जो वहां का बसे stoppage था वो बहुत ही deserted area था वो वहां पर वैट कर stop पर रोना शुरू कर जाता है और वो पोरी रात दर और खौफ में परिशान रहता है यह काउट दा मॉर्निंग बस बैक होम वह सुबह की गाड़ी पकड़ता है मॉर्निंग की और अपने घर वापस जाता है all this happened because his friend failed to keep his promise यह सब कुछ इसलिए होता है तो क्योंकि इसका दोस्त अपने प्रोमिस अपने वादे को निभाने के वे नाकाम रहता है obviously he lost trust in his friend बैभाब वारे और जाहिर सी बात है इसके वज़े से वो अपने बैभाब का जो trust है जो यह विश्वास है वो हमेशा के लिए खो दिया अपने दोस्ते वो अब बैभाब के कभी भी हैकीन नहीं कर पाए moral of the story बच्चो इसका moral of the story क्या हुआ promises means everything but after they are broken sorry means nothing promises हमारी लिए वादा हमारी लिए सब कुछ होता है लेकिन वादा तब तक वादा रहता है जब हम उसे पूरा करते हैं जिस दिन हमने वह वादा कर दिया sorry का मतलब कुछ ने जाता है मतलब हम लाख माफी मांग लें उस वाद सौरी का कोई मतलब नहीं होता है कोई हमें माफ भी कर दे हम उसका trust वापस नहीं ला सकते हैं तो यह बच्चो आज का story यहीं पर खतम हुआ नेक्स क्लास में हम आपको नहीं स्टोरी नहीं मोरेल के साथ मताएंगे तब तक के लिए बाइबाइ टेक केर